फिर अटका विस्तार, बीजेपी में कहां उलझा तार, सिंधिया खेमे से लाइन क्लियर, उपचुनाव के गणित में उलझन, वरिष्ठ और युवा चेहरों पर फंसा पेंच।
बहुत जल्दी।
सर कल कल का जो राज्यपाल आ रही हैं सर ऐसा सुनने में आ रहा है।
कल कल नहीं होगा, कल के बाद होगा।
दिल्ली में दो दिन चले मंथन के बाद भी शिवराज मंत्रिमंडल विस्तार पर सस्पेंस बरकरार है। सोमवार दिन भर अटकलें लगती रहीं कि मंगलवार को मंत्री शपथ लेंगे, लेकिन शाम होते ही खबर आई कि अभी नामों पर आला कमान ने अंतिम मुहर नहीं लगाई है। खबर यह भी आई कि प्रदेश संगठन जो सूची लेकर पहुंचा उसे आला कमान ने खारिज कर दिया। खबर यह भी आई कि सिंधिया खेमे की तरफ से लाइन क्लियर है। तो आखिर पेंच कहाँ फंसा है? क्या युवा और नए चेहरों को लेने में दिक्कत है? क्या सीनियर नेता अड़चन है? उपचुनाव में जातिगत समीकरण और क्षेत्रीय संतुलन पर पेंच फंसा है? ऐसे कई सवाल हैं जो राजनीतिक गलियारों में गूंज रहे हैं। ये बात तब है जब बीजेपी सरकार को सौ दिन हो गए हैं और पार्टी में खामोशी और बेचैनी दिख रही है।
राजनीतिक क्षेत्र में सभी परिस्थितियों पर विचार करना पड़ता है, सभी प्रकार से विचार करना पड़ता है, इसलिए कोई एक इसको क्राइटेरिया तय करके या कोई गाइडलाइन बना के ऐसे ये निर्णय नहीं हो पाते हैं। निर्णय परिस्थितियों के अनुसार जहाँ जैसा आवश्यक होता है वैसा निर्णय पार्टी करती है।
दूसरी तरफ तख्ता पलट के सौ दिन होने पर प्रदेश भर में कांग्रेस सड़कों पर उतरी और तमाम मुद्दों के साथ मंत्रिमंडल विस्तार न होने को लेकर भी बीजेपी को कोसा।
बात यह है साथियों कि काला दिवस मनाना इसलिए भी हम लोगों की आवश्यक है कि प्रदेश की जनता हमारे साथ जरूर है, पर दूर अंचल के गांवों तक इस बात का मैसेज आपके जरिए जाए कि एक अच्छी सरकार को भाजपा देख नहीं सकती। बात दूसरी है, आज ये लोग सौ दिन का जश्न मना रहे हैं भाई लोग।
वे अपना अतीत का जो सत्य है वो सबको बता रहे हैं। ये खुले में गद्दारी करने वाले लोग आज अपना काला दिवस मना रहे हैं। हम भी अपना सौवां दिवस मनाएंगे सरकार का, जिसने जन कल्याण की नई इबारत लिखी है। कांग्रेस ने जो पाप पाप किए हैं उनको समेट कर पुण्य में बदला है, उसको हम भी तीन तारीख को बताने वाले हैं। पूरे प्रदेश को बताएंगे कि अड़तीस हजार करोड़ रुपया हमारी सरकार ने जो जरूरतमंद थे उनको कैसे पहुंचाया।
Madhypradesh में ये पहली बार हो रहा है कि किसी मुख्यमंत्री को अपने विस्तार के लिए इतनी मशक्कत करनी पड़ रही है, और वो भी शिवराज सिंह चौहान जैसे लोकप्रिय और सबसे लंबे समय तक प्रदेश के सीएम का रिकॉर्ड बनाने वाले मुख्यमंत्री के साथ। अगले कुछ दिनों में कैबिनेट विस्तार तो होगा ही, लेकिन ये बीजेपी है जहां संगठन के आगे सत्ता पानी भरती है, और ये बात एक बार फिर साबित होते दिख रही है।
नमस्कार, मैं हूं शरद द्विवेदी और आज हम Aaj Ka Mudda में बात करेंगे विस्तार पर तारीख पर तारीख। शिवराज कैबिनेट विस्तार को लेकर एक के बाद एक तारीखें आगे बढ़ रही हैं, या यूं कह लें कि तारीख पर तारीख चली आ रही है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें अगर हम कुछ ऐसा ना देखें कि इसकी बहुत आलोचना की जाए, और उसकी ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन ये समीक्षा ज़रूर होनी चाहिए कि ये एक मौका भी है भारतीय जनता पार्टी के लिए, क्योंकि ये सब जानते हैं आप और हम कि 2018 में जनादेश, मुकम्मल जनादेश किसी भी पक्ष के, कांग्रेस या बीजेपी किसी के पक्ष में नहीं था। और जो हालात मार्च में बने और कांग्रेस की सरकार गिरी या गिराई गई, उसके बाद बीजेपी की सरकार बनी, तो बीजेपी के लिए ये एक मौका है कि वो प्रदेश की जनता को भी एक मैसेज दे कि वो पूरी सहमति से, सर्वानुमति से निर्णय करके आगे बढ़ रही है मजबूती से। और ये भी बताए कि ये भारतीय जनता पार्टी का एक डिसिप्लिन कवच है, एक अनुशासन है उसका, जिसके चलते विषय कितने भी जटिल हों, कितनी भी सहमति बनाने में कठिनाई हो, लेकिन हम सब एकमत होकर आगे बढ़ जाते हैं। ये चुनौती ज़रूर रही और हम समझते हैं कि बीजेपी ही इसको लेकर सबसे ज़्यादा चिंतित होगी, क्योंकि मंत्रिमंडल का विस्तार तो होना ही है। जैसा शिवराज जी ने कहा कि कल नहीं होगा, यानी बुधवार को नहीं होगा, लेकिन आगे होगा। आगे 2 जुलाई भी हो सकता है, 3 जुलाई भी हो सकता है, 4 जुलाई भी हो सकता है, लेकिन विस्तार तो होना तय है। लेकिन ये बीजेपी भी सोच रही होगी कि जितना सब कुछ ये हो गया, ये अगर नहीं होता तो और अच्छा होता। ये क्यों हो गया, यही सबसे विचारणीय प्रश्न है और आज इसी पर हम एक बार फिर बात करेंगे। जो मेहमान हमारे साथ हैं उनसे मुलाकात कर लीजिए। हमारे साथ जबलपुर से जुड़ रहे हैं कांग्रेस के सीनियर लीडर और विधायक विनय सक्सेना जी, बहुत स्वागत करता हूं उनका। भोपाल से हमारे साथ हैं भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय स्तर पर प्रवक्ता की जिम्मेदारी निभाने वाले नागरिक आपूर्ति निगम के कैबिनेट दर्जा प्राप्त पूर्व चेयरमैन डॉक्टर हितेश वाजपेयी, उनका बहुत स्वागत है। और साथ ही वरिष्ठ पत्रकार, राजनीतिक विश्लेषक जगदीश द्विवेदी जी हैं, जिनकी कलम ऐसे विषयों पर पूरी ऊर्जा और त्वरा के साथ अपना दायित्व निभाती चली आई है। पहली टिप्पणी मैं जगदीश जी की ही टिप्पणी के साथ आगाज करता हूं। जगदीश जी, विस्तार होना ही है और बुधवार को नहीं तो गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और विस्तार होगा। लेकिन जो बीजेपी को संदेश एक देना इसके जरिए था कि सारी चीज़ें बहुत स्मूथ हैं, कोई चुनौती नहीं है, कोई कठिनाई नहीं है, होती हैं, सब जानते हैं। विस्तार के पहले चुनौतियां हमेशा आती हैं, चाहे बहुमत की सरकार हो या बहुमत की सरकार ना हो। लेकिन बीजेपी का प्रेशर और दिल्ली जाकर भी नतीजे तक ना पहुंचना, फिर यहां आना, गवर्नर का कल आना और प्रभारी गवर्नर की शपथ लेकर फिर चले जाना, फिर उनकी आने की प्रत्याशा, किस तरह देखते हैं पूरे मामले को आप? जी
शरद जी, सबसे पहले तो आपकी एक बात से मैं कहूँगा कि जब जब विस्तार होता है तब तक विस्तार हमेशा चुनौतियों भरा होता है, क्योंकि आपको बहुसंख्या में से कुछ लोग चुनने पड़ते हैं।
हम्म। हम्म।
और बीजेपी के साथ जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि बीजेपी में इस इस समय जो है वो कम से कम सत्तर से अधिक विधायक ऐसे हैं, सत्तर से अस्सी विधायक जो दूसरी बार नहीं, नौवीं बार से लेकर तीसरी बार लगातार जीत के चले आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो निश्चित रूप से जो विधायक तीसरी बार जीत रहा है उसका भी कहीं ना कहीं हक बनता है, या वो ऐसा सोचता है कि अब भाई हमको मौका क्यों नहीं मिला, हमको भी मौका मिलना चाहिए।
हम्म।
और जो सबसे महत्वपूर्ण है, जो अब चुनौती कठिन क्यों हुई, चुनौती कठिन इसलिए हुई कि अब आपके पास ना तो 140 विधायक हैं ना 150 विधायक हैं, आप बहुमत से आई हुई सरकार नहीं है, जुगाड़ से आई हुई सरकार है।
हम्म। हम्म।
जब जुगाड़ से आई हुई सरकार होती है तो कहीं ना कहीं जो शीर्ष में नेता बैठे होते हैं उनका कहीं ना कहीं नैतिक बल कमजोर होता है और विद्रोह की आशंका ज्यादा रहती है।
हम्म।
और विद्रोह की इसी आशंका के चलते आप देखिए कि मेरे मतलब मैं कम से कम लगभग दो दशक से इस बीजेपी पॉलिटिकल देख रहा हूं, और बीजेपी को जिसमें जिस तरह की पार्टी समझता था कि दो दिनों तक दिल्ली में मंथन के बाद अगर एक राय नहीं बन पाई है तो इससे निश्चित रूप से जनता में क्या संदेश जाता है ये बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता, लेकिन कार्यकर्ताओं में इससे संदेश ठीक नहीं जाता है और उपचुनाव में ये संदेश, इस तरह के संदेश कहीं ना कहीं शरद जी असर करते हैं। बीजेपी के नेता हैं, हो सकता है इसको कई तरीके से वो करेंगे, नकारेंगे, लेकिन एक बात तय मान के चलिए, और अभी भी सबसे बड़ी बात यह है कि अभी भी कोई भी संगठन का वरिष्ठ नेता, मैं दिन भर से लोगों से फोन पे बातचीत कर रहा था, ये ना ऑफ द रिकॉर्ड ना ऑन रिकॉर्ड ये बताने को ही तैयार नहीं है कि विस्तार कब होगा।
हम्म। हम्म।
क्योंकि जो मेरी जानकारी वो ये है कि इन्होंने जब सीनियर एमएलए को जो छांटने की आपने लिस्ट बनाई, उस लिस्ट में आपने कुछ ऐसे लोगों को शामिल कर लिया जो आपके अपने थे और कुछ ऐसे लोगों को दरकिनार कर दिया जो आपके अपने नहीं थे, और वहीं पे विवाद की स्थिति पैदा हुई। क्योंकि कोई भी क्राइटेरिया और फार्मूला जब लागू होता है तो वो एक समान लागू होता है, तो परिस्थितियों रख के, परिस्थितियों को ध्यान में रख के निर्णय तो लिए जाते हैं, लेकिन जब सब चीजें एक समान हो तब निर्णय लेना कठिन हो जाते हैं।
बिल्कुल, चलिए, बिल्कुल आपने ठीक कहा।
और जो सूची यहाँ से तैयार होके गई थी वो जाति और क्षेत्रीय समीकरण जो है वो ठीक नहीं कर पा रही थी शरद जी।
जी जी। जी। जी बिल्कुल ठीक कहा है जगदीश जी आपने, और इससे इनकार नहीं। और ये चीज़ जितना हम यहाँ विश्लेषण इसका कर रहे हैं उससे ज़्यादा ये चीज़ आपने बिल्कुल ठीक कहा कि बीजेपी के कार्यकर्ताओं को कचोट रही होगी कि हमारे यहाँ ये क्या हो रहा है। आखिर अगर हमारे यहाँ सत्तर लोग तीन से नौवीं बार के या आठवीं बार के विधायक हैं तो क्या ये सब महत्वाकांक्षा मानकर बैठे हुए हैं, बांध कर बैठे हुए हैं कि हमें ये बनना? महत्वाकांक्षा तो होती है, लेकिन एक अपनी पारी का इंतजार होता है। और बीजेपी में बाल सफेद करके बिना कोई पद लिए नेपथ्य में समा गए नेताओं की एक पूरी श्रृंखला है। अब शायद ये नई पीढ़ी है, ये रुकने तैयार नहीं है। बहरहाल डॉक्टर वाजपेयी क्या कहते हैं सुन लेता हूं मैं। जी डॉक्टर वाजपेयी।
देखिए शरद जी, पहले तो जैसा जगदीश जी ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी को इसमें से बहुत सारी चीजें उनके वक्तव्य में से ठीक नहीं लगेंगी और नकारेंगे भी, तो मैं वहीं से शुरुआत करता हूँ। ये पहली चीज तो ये वर्तमान सदस्य संख्या के हिसाब से ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार बहुमत की सरकार है, यानी कि हम किसी अलायंस में नहीं है और ना ही समर्थन की वजह से मेजॉरिटी में है।
हम्म हम्म
तो मेजॉरिटी की परिभाषा तो तय है। हाँ, उसके साथ में ये 24 उपचुनाव सामने हैं जिसकी ओर हम जा रहे हैं और उसके जब नतीजे आएंगे तो इसकी पुनर्व्याख्या हम करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो मैं इसको बहुत स्पष्ट कर दूं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार वर्तमान विधानसभा में सदस्य संख्या के हिसाब से बहुमत की सरकार है।
हम्म जी।
दूसरी बात, बिल्कुल जो जगदीश जी ने कही है कि उसको मैं वाद विवाद की जगह आप इसको ऐसा मानिए कि वाद ज्यादा है, विवाद हमारे यहाँ नहीं है।
हम्म हम्म
तो हाँ, बातचीत चल रही है, इससे नकारा नहीं जा सकता है। और
प्रतिवाद भी है क्या डॉक्टर वाजपेयी?
जी,
प्रतिवाद, वाद और उसका पर्याय या उसका विलोम प्रतिवाद,
उसको अब let the bridge come then will cross, तो अभी फिलहाल तो वाद है।
बहुत बढ़िया।
शरद जी उसे पेच भी कह सकते हैं, सीधी भाषा में पेच फंस गए हैं।
आप पेच पेच भी कह सकते हैं अगर आप आप सहमत हो तो। जी चलिए, आप मुस्कुराए, मैं इसी को उत्तर मानता हूं।
नहीं, अब ये
जी आगे आगे बात करिए। जी डॉक्टर साहब।
तो आ, मैं आ, बिल्कुल इसको स्वीकार करता हूं कि हाँ, वाद यानी कि बातचीत जारी है।
जी। हम्म
और तीसरी बात बहुत महत्वपूर्ण है, देखिए इस पूरे घटनाक्रम को हम सब बहुत अच्छे से देख रहे हैं और इससे नकारा नहीं जा सकता है कि शिवराज सिंह चौहान जी जो मुख्यमंत्री का दायित्व निभा रहे हैं, वो कैबिनेट का विस्तार सभी राजनीतिक इसके जो चुनौतियां हैं या हम प्रश्न हैं उसको सामने रखते हुए, सामाजिक व्यवस्था को सामने रखते हुए, फिर भौगोलिक व्यवस्था को सामने रखते हुए जरूर करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो इन सब को मुझे लगता है सामंजस्य बिठाने का प्रयास हो रहा है। तो यही राजनीति होना चाहिए भाई, सबका साथ और सबका विकास।
हम्म हम्म
तो सबको जब साथ लेकर चलने की प्रक्रिया होती है तो कई बार बातचीत लंबी हो जाती है।
जी।
और तो मुझे लगता है कि मैं इसको नकारात्मक भाव से नहीं देखता हूं, क्योंकि अभी तक कोई ऐसी बात भी निकल के नहीं आई है जिसके आधार पर हम इसको एक किसी किस्म की कोई नेगेटिविटी मान लें।
हम्म जी, लेकिन हम सकारात्मक कहने से भी हिचकेंगे डॉक्टर वाजपेयी।
तो
मैं ये नहीं कहता कि चिंतनीय है।
नहीं, आप हिचकिए नहीं, आप हिचकिए।
जी जी जी
देखिए, आप इसलिए हिचकेंगे कि साहब आप आलोचक हैं, तो स्वाभाविक है कि आपका देखने का जो चश्मा है वो अलग है।
जी समीक्षक सर, समीक्षक। जी जी जी
हाँ नहीं, मतलब समीक्षक या आलोचक मतलब सकारात्मक भी है, उसमें दोनों प्रकार के गुण दोष आ जाएंगे, लेकिन आप अपने नजरिए से देखेंगे।
जी जी हम्म
लेकिन भारतीय जनता पार्टी के हाउस को जो मैं देख रहा हूं, उनकी चर्चाएं जो हो रही हैं, मैं उन चर्चाओं में कोई आ, किसी किस्म की नेगेटिविटी नहीं पाता हूं, इसलिए मैं इसको कह रहा हूं कि हाँ, बातचीत जारी है और अच्छे स्तर की और जल्दी रिजल्ट मिलेंगे आपको।
हम्म बिल्कुल सर, मैं आपसे समझूंगा अगले दौर में जब मैं आपकी तरफ आऊंगा कि इस वाद रूपी मंथन से आपके लिए अमृत क्या है, उसको मैं ज़रूर समझना चाहूंगा। अमृत के साथ क्या निकलता है उसको उस पर नहीं बात करेंगे सर, क्योंकि फिर थोड़ी कठिनाई होगी, लेकिन अगर आप अलाउ करेंगे तो उस पर भी चर्चा। विनय जी की मुद्रा गंभीर है आज आज गंभीर मुद्रा क्यों है? क्या बीजेपी के इस मंथन से वो भी कुछ चिंतित हैं कि प्रदेश की दिशा दशा किस तरह होगी। विनय जी, कुछ गांधीर्य भरी मुद्रा है आज आपकी। जी।
नहीं शरद शरद जी, गंभीर तो इस पूरे प्रदेश की जनता की मुद्रा है, जो कोरोना काल से जूझ रहा है, जो कोरोना की परेशानियों से जूझ रहा है, मध्यम वर्ग अपने रोजगार से जूझ रहा है, मजदूर आदमी अपनी तकलीफ से जूझ रहा है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन जिस सरकार के भरोसे प्रदेश की जनता रहती है, वो सरकार अपना मंत्रिमंडल गठन करने में लगी। तीन महीने में एक भी सकारात्मक काम नहीं हुआ, एक भी चिंता जनता के हित का काम नहीं हुआ। और एक जो बंदरबाट चल रही है, जैसा आदरणीय जगदीश जी ने कहा था कि ये जुगाड़ की सरकार, और जब जुगाड़ की सरकार होती है तो ये हालात निर्मित होते हैं। और जितनी बातें अपन अनुशासन की करें, सकारात्मक भाजपा के लिए करें, अगर इतना सकारात्मक था तो शिवराज सिंह जी के साथ एक साथ ही मंत्रिमंडल बन गया होता। एक पहली ऐसी सरकार है जिसमें 22 लोग अभी बाहर हैं, लेकिन उसमें से भी 8-10 लोगों को मंत्री बनाने की तैयारी। ये पहले ही बार इतिहास में होगा कि जो लोग विधायक नहीं हैं लेकिन उनको मंत्री बनाया जाएगा, उपचुनाव बाद में होंगे। ये जो हालात है प्रदेश की जनता देख रही है और ये भी देख रही है।
नहीं, ये पहली बार नहीं होगा।
नहीं नहीं, एक बात, अब मेरी बात पूरी हो जाने दे, मैं चाहता हूं आदरणीय चतुर्वेदी जी की बात मैं सुनूंगा।
हाँ जी, बोलिए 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 बोलिए, सुन रहे हैं, धैर्यपूर्वक सुन रहे हैं। जी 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 जी।
मैं ये कहना चाहता हूं कि प्रदेश के हित में क्या हो रहा है, प्रदेश के हित में क्या हो रहा है, प्रदेश की जनता को क्या मिल रहा है।
हम्म।
तीन महीने में जिम्मेदारी से अगर प्रभारी मंत्री शहरों में जाते, गांव में घूमते, मुख्यमंत्री जी अपना मंत्रिमंडल गठन करके गांव-गांव घूमते और लोगों को हिम्मत देते कोरोना काल में, बीमारी का इलाज ढंग से होता, अस्पतालों में इलाज नहीं हो रहा, अस्पतालों में टेस्ट पूरे नहीं हो रहे, आम जनता को जो उम्मीद सरकार से रहती है उसको छोड़ के दिल्ली में बंदरबाट हो रहा है। माननीय हमारे जो प्र-, जिन्होंने प्रवेश किया है, जो भाजपा के नए नए सदस्य बने, और फिर पार्टी में डिफरेंस जैसी तो कोई बात ही नहीं है। बड़ा नकारात्मक माहौल है पूरे प्रदेश में, कोई माने या ना माने। हम लोग विधायक हैं, हम लोग चाहते थे कि हम लोग की बातें सुनी जाएं, हम लोग मंत्रालय में जाए तो मंत्रियों से काम कराएं। जब मंत्रालय जाओ तो कहते हैं कि साहब अभी तो पूरे विभाग ही नहीं बटे और मुख्यमंत्री जी हमारे दिल्ली और भोपाल में फंसे, तो आखिर जनता की आवाज सुनेगा कौन? ये हालात जो पैदा किए भारतीय जनता पार्टी ने किए हैं, और
भाषण हो गया।
चलिए सर।
इसके पीछे जो जुगाड़ साबित हुआ, ये जुगाड़ जो है पैसे के लेन देन पे और बिकाऊ सरकार जो खरीदी गई सरकार है,
जी
नहीं नहीं विनय
जी।
जुगाड़ की सरकार है, जो
जी, इसके कोई आपके पास
आ,
उसके चलते प्रदेश में अराजक स्थितियां
तथ्य नहीं है। ये आपके
एक मिनट डॉक्टर
पैदा होती हैं।
भाषण के
वाजपेयी, एक
ये मेरा मानना
तो हो सकते हैं।
मैं मैं पहले तो ये ये कह रहा था विनय जी कि आपके वक्तव्य में दोनों चीज़ें हमने दोनों चीज़ें देखी।
भाई साहब, तथ्य तथ्य तो जनता देख रही है,
आप आप एक तरफ
नहीं है आप,
तथ्य तो जनता देख रही,
एक तरफ आप ये भी कह रहे हैं कि ये मंत्रिमंडल विस्तार शायद आप उसके औचित्य पर सवाल खड़ा कर रहे हैं, और दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि होना ही चाहिए, हम मंत्रालय जाते हैं तो ये ये तो दोनों चीज़ें थोड़ा सा एक अंतर्विरोध मुझे समझ आया।
नहीं है आप कंफ्यूज।
एक चीज़ एक स्टैंड की जी बिल्कुल
तो बनाना किसको है, जिम्मेदारी किसकी है, जिम्मेदारी किसकी है?
शरद जी 10 सेकंड,
जी जी बोलिए डॉक्टर वाजपेयी जी बिल्कुल
मेरा कहना है जिम्मेदारी तो भाजपा की है ना,
शरद जी बस मैं
सही कह रहे हैं विनय जी,
माननीय शिवराज सिंह जी
चूंकि
बिल्कुल ठीक है विनय जी बिल्कुल ठीक है जी डॉक्टर
की है।
देखिए शरद जी बस मैं इतनी बात कहना चाहता हूँ, विनय जी ने कई पॉलिटिकल चार्जेस लगाए तो वो रैलीज के लिए ठीक है, लेकिन हम देखें कोरोना काल की बात करें तो हम लोगों ने जो रिकवरी रेट लिया है, जो हमारे जो बाकी पैरामीटर्स हैं, वो तो इनकी बात से मेल नहीं खाते हैं, तो ये बात सच है।
वाजपेयी। हम्म। हम्म।
दूसरी बात, इन 3 महीनों के दौरान हम नहीं चाहते हैं पूरे देश में फिजिकल मूवमेंट रोके गए हैं, प्रधानमंत्री तक अपने निवास से आइडियली इसलिए नहीं निकले कि भाई नेता हो, आज उन्होंने कहा भी है कि प्रथम व्यक्ति हो देश का या अंतिम व्यक्ति हो, वो थोड़ा सा संयम से काम ले।
हम्म।
तो ये दौर थोड़ा अलग प्रकार का है, फिर भी इस दौर में करने का प्रयास हो रहा है, इसमें कोई दो मत नहीं है।
हम्म।
फिर आपके जो चार्जेस बाकी हैं, ये बिकाऊ, ये सब ठीक है, ये पॉलिटिकल चार्जेस हैं विनय जी, और आपके 15 महीने के कार्यकाल की भी कोई उपलब्धि नहीं है। बड़े-बड़े आरोप हैं आपके पास कि आप कर्ज माफी नहीं कर पाए।
चलिए ये ये इस विषय पर हम फिर फिर कभी बात करेंगे।
हाँ, ये विषय अलग हो जाएगा।
आ, आप दोनों के
मैं मैं
तो आप बल्कि
कार्यकालों की जी
गिनती मैं गिनती बता सकता हूं,
आप इनके शरद जी और जगदीश जी के सवालों का ठोस जवाब नहीं दे पा रहे हैं आज, ये मैं देख रहा हूं।
जी हाँ जगदीश जी मैं आपकी तरफ आता हूं, फिर मैं विनय जी को विनय विनय चलिए बोल लीजिए।
मैं मैं ठोस ही जवाब दे रहा हूं, इसमें ठोस और आपके आपके हित का जवाब नहीं है, इसलिए ठोस नहीं होगा।
अच्छा विनय जी बोल लीजिए, बोल लीजिए जी। जी जी बोल लीजिए विनय जी जी
नहीं, तथ्यात्मक नहीं है,
मेरा मेरा आदरणीय हितेश जी, पिछले तीन महीने नहीं नहीं तथ्यात्मक किसको कहते हैं?
जी संक्षिप्त रखिएगा सर। जी जी
जो आपको अच्छा लगे वो तथ्यात्मक है, जो भाजपा के हित में हो वो तथ्यात्मक है।
नहीं जिसके एविडेंस होते हैं,
ये इस हिंदुस्तान में एक नई व्यवस्था चालू हो गई।
जिसके एविडेंस होते हैं।
नहीं नहीं एविडेंस क्या है? तीन महीने में सरकार, तीन महीने में सरकार नहीं बना पाए आप लोग, ये एविडेंस नहीं है।
तो भाई तो वो नहीं बनाई ना, क्यों नहीं बनाई बताया ना आपको।
देखिए प्रदेश में मुख्यमंत्री का हक होता है, मुख्यमंत्री का अधिकार होता है कि वो जिसको चाहे, क्यों नहीं बनाई बताए ना, आप बता दें, क्योंकि आपस में झगड़े चल रहे हैं, बंदरबाट की
जी चलिए सर सर ये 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 शास्त्रार्थ के लिए वक्त कम पड़ जाएगा।
बिल्कुल नहीं है।
सरकार है, जुगाड़ से बनी सरकार
विनय जी, विनय जी
कौन से झगड़े हैं
है, तो झगड़ा हो रहा है।
बहुत संजीदा राजनेता हैं आप और हितेश जी भी बहुत
आप बताइए।
मेरा मेरा ये कहना है, हाँ।
संजीदा हैं। मेरा मेरा आग्रह है कि आ, आज हम मंत्रिमंडल की जो हम हम उस, उसको उसमें जो ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर क्यों इतना समय लग गया, मैं जगदीश जी की एक टिप्पणी लेकर फिर आपकी तरफ आऊंगा। ये राजनीतिक लड़ाई तो अपनी जगह रहेगी सर, और बिल्कुल रहनी चाहिए, और पूरी दमदारी से दोनों पक्षों को एक दूसरे के सामने खड़े रहना चाहिए, और इसमें विपक्ष की ऊर्जा और अधिक होनी चाहिए, और जिसका प्रदर्शन आप कर ही रहे हैं विनय जी, इसके लिए धन्यवाद आपको। जगदीश जी, और क्या आप देख रहे हैं बिटवीन the lines, क्या मैसेज है आगे के लिए? आ, ये एक बात तो साफ तौर पर समझ में आई है कि बीजेपी का हिस्सा हुआ, कांग्रेस से शामिल हुआ धड़ा एक बड़े, मैं ये नहीं कहूँगा दबाव समूह की तरह काम कर रहा है, लेकिन उसका आना बीजेपी के लोगों के लिए जगह कम कर गया है। और अगर आप देखेंगे तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पर सो कॉल्ड कॉन्फ्लिक्ट जो भी है या जो भी डायलेमा है, द्वंद्व है बीजेपी में, वो इसलिए निर्मित हुआ है कि कुछ लोगों का अग्रिम आरक्षण जो अब बीजेपी का ही हिस्सा है पहले सुनिश्चित हो गया था। जी
शरद जी, सबसे पहली चीज़ तो यही है जो मूल आपने बात कही कि बीजेपी जो कांग्रेस से सिंधिया समर्थक और कांग्रेस के लोग जो कमलनाथ से असंतुष्ट थे या किन्हीं और कारणों से असंतुष्ट थे, वो जब जैसे ही बीजेपी में आए तो बीजेपी में एक अलग तरह की हलचल शुरू हो गई।
हम्म जी। हम्म हम्म
ये पार्टी उस तरह की नहीं है जिस तरह से ये थोक में लोग लिए गए हैं, ये एक अलग तरह की पार्टी थी।
हम्म हम्म बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है सर।
तो जो कैडर बेस्ड पार्टी है, जो इसमें सालों साल से जुड़ा कार्यकर्ता था, वो अपना आप इस वो अपना स्थान तलाश रहा है, वो अपना महत्व तलाश रहा है कि हम कहाँ हैं अब इनके आने के बाद।
जी जी हम्म हम्म
और जब जब ये स्थिति रहेगी तो ये स्थिति अच्छा, और फिर बीजेपी सारी हकीकतों को जानती है, लेकिन पर्दे के बाहर उसे एक बात जो कहनी पड़ती है वो कार्यकर्ताओं को नहीं हजम होती है कि साहब इन्होंने त्याग किया है।
हम्म हम्म
वो जो त्याग शब्द इन्वर्टेड कॉमा में आ रहा है, उस त्यागों को लेकर भी शरद जी बहुत सारे सवाल हैं और उन्हीं त्यागियों के परिणाम के त्यागियों के ही कारण ये पूरा जो मंत्रिमंडल है ये डिसबैलेंस हो रहा है। इसमें बहुत सारे समीकरण बन रहे हैं, बिगड़ रहे हैं। विभागों को लेकर अलग एक जो सुनने में आ रहा है, जो सूत्र अपने बताते हैं, विभागों को लेकर एक अलग तरह की खींचतान मची हुई है। क्योंकि जो भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति हो, किसी भी पार्टी की आइडियोलॉजी को अपनाने में शरद जी समय लगता है। कहना बहुत आसान है कि जो हम में आएगा हम में मिल जाएगा, लेकिन मिलते मिलते समय लगता है। रंग भी एक बार डालने से नहीं चढ़ जाता, रंग चढ़ने में भी एक निश्चित समय लगता है। रंगरेज को एक निश्चित समय देना पड़ता है, तब वो कपड़े को पूरी तरह रंग में मिला रंग पाता है। आप कैसे ये तय कर सकते हो कि वो सत्तर दिनों में, अस्सी दिनों में आपके हो जाएंगे?
बिल्कुल बिल्कुल जगदीश जी, बिल्कुल आपने ठीक है, वक्त कम है मेरे पास, आपने जी बिल्कुल बिल्कुल आपने मुकम्मल
फिर सबसे बड़ी चुनौती उपचुनाव की है। शरद जी, ये उपचुनाव
सर एक
मुकम्मल तौर पर अपनी बात कह दी है जगदीश जी आपने।
में एक केवल लाइन के, ये उपचुनाव बहुत सारी चीजें
देखिए शरद जी,
जी
तय करेगा,
मैं इसको इन्हीं की बात को मैं अपनी तरफ से बहुत स्पष्ट करना चाहता हूँ
जी
क्योंकि बहुत
जी
एक दस सेकंड।
आइडियोलॉजी में जो भी मतभेद हैं वो उपचुनाव के परिणाम बताएंगे।
देखिए, मैं आपके पटल के ऊपर जगदीश जी इस बात को बहुत स्पष्ट कह चुका हूं कि एक चलती हुई सरकार में से सिंधिया जी जो 18 साल जनप्रतिनिधि रहे कांग्रेस से, अपने साथियों के साथ बाहर आए।
जी हम्म।
इनमें से आधा दर्जन से अधिक लोग मंत्रालय में थे, मंत्री थे और स्वाभाविक है सीनियर लीडर्स हैं, तो ये निकल कर आए और इसके बाद इन्होंने जब भाजपा ज्वाइन करी तो भारतीय जनता पार्टी की जो सदस्य संख्या है उसी वजह से हम बहुमत में आए, हम कभी नहीं नकारते।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसको अब आप मानिए या ना मानिए, हमारे लिए तो आवश्यक है इसको मानना, क्योंकि ये छोटी घटना नहीं है, ये तो आप मानेंगे। कारण अपने अपने तरीके से लोग बोलते रहे। अब इस घटना के पश्चात इन विधायकों का जो निकल कर आए और इतना बड़ा उन्होंने स्टेप लिया, उनका ही बचा हुआ ये कार्यकाल है जिसके लिए उपचुनाव हो रहा है, ये भी आप मानेंगे। आधा दर्जन से अधिक लोग मंत्री थे ही, तो ये बात भी आप मानेंगे।
चलिए।
तो मुझे लगता है कि यदि उनके लिए हम अकोमोडेटिव होते हैं तो ये एक स्वीकार्यता ज्यादा है बनिस्बत कि हमको आपस में भिड़ाकर फिर कोई रास्ता कमलनाथ जी निकालें।
जी जी। हम्म।
उससे बेहतर है कि हम वो जो आपने समय की मांग की है, उनकी भी समय की मांग जायज है, उस समय को भी देखें और आज के समय को देखते हुए समयानुकूल निर्णय लें।
जी। जी।
यही करने का प्रयास हम कर रहे हैं।
जी विनय जी, वक्त कम है मेरे पास।
और स्थिर सरकार देंगे, स्थिर सरकार देंगे, ये बहुत जरूरी काम है।
जी, कंक्लूडिंग रिमार्क आपका विनय जी। जी विनय जी, विनय जी।
देखिए, बड़ा इस पूरी इस इस पूरी इस पूरी परिचर्चा का जो सार है वो ये है कि शर्तों पे बनी हुई सरकार है। ये शर्तें क्या हैं जनता को तो पता नहीं, हम आपको पता नहीं। जुगाड़ की सरकार है और जुगाड़ की सरकार में यही हालात होते हैं।
जुगाड़ की
प्रदेश की जनता की चिंता छोड़ के माननीय शिवराज सिंह जी का जो अधिकार क्षेत्र है उसको भी बांध दिया गया है। सिंधिया जी जो चाहेंगे वो होगा, जो बाकी आपके छत्रप हैं वो जो चाहेंगे वो होगा।
नहीं नहीं नहीं, ये ये these are all political charges Vinay ji, फिर अगेन
जिन्होंने सरकार जिन्होंने सरकार बनाई।
ऐसा तो मैं भी कुछ भी कांग्रेस के बारे में बोल दूँगा, कुछ समय जाया होगा।
देखिए, मैं आपसे कहना चाहता हूं जनता का क्या भला हो रहा है। तीन महीने से तीन महीने से मंत्री नहीं है, तीन मंत्री ये तीन महीने से मंत्री नहीं है, आम जनता की सुनवाई बंद हो गई, अराजक हालात है पूरे प्रदेश में, चाहे वो बिजली का बिल हो, पेट्रोल का, डीजल की कीमतें हों, जनता की बात करने वाला कोई नहीं,
ये किसने कहा ऐसी आपने जो योजनाएं बंद कर दी, 140 लाख टन यदि गेहूं खरीदा गया तो वो किसका खरीदा गया?
कोई योजना बंद नहीं करी।
क्या रुका है वो?
बल्कि एक बात सुन लीजिए, किसानों की कर्ज माफी आपने रोक दी, किसानों की कर्ज माफी आपने रोक दी, बिजली के बिल आपके अनाप शनाप आने लगे, पेट्रोल डीजल की अनावश्यक कीमतें बढ़ गई।
आपने 70 दिया था, तो आप जीरो परसेंट ब्याज पर आपने योजना वाइंड अप कर दी थी, वो वापस आई कि नहीं आई?
चलिए चलिए सर, चलिए
या जो
ये सब बहुत से
चलिए
आपने बांटना बंद कर दिया तो
मुद्दे हैं
चलिए
वापस आया कि नहीं
जो जनता के लिए
चलिए विनय जी,
आया?
बहुत तकलीफ दे।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत
मैं आपसे कहना
छात्रवृत्तियां
धन्यवाद डॉक्टर रितेश
चाहता हूं।
बंद कर दी थी तो वापस आई कि नहीं आई?
वाजपेयी, बहुत धन्यवाद जगदीश जी। बड़ा सवाल यही है जो जगदीश जी ने खड़ा किया कि पार्टी में कोई समस्या नहीं है, राजनीति है, सत्ता में आना ध्येय है। और ये बात भी हम बार बार कहते हैं कि कोई भी राजनीतिक दल इन परिस्थितियों में होता तो वो यही कदम शायद उठाता जो बीजेपी ने उठाया। और बीते तीन दशकों का देश का इतिहास बताता भी है कि ऐसी घटनाएँ होती रही हैं। लेकिन बड़ा प्रश्न ये है कि आप, मैं ये नहीं कहता जो लोग आए हैं अब वो कोई दूसरा धड़ा है, ये धड़ा है, वो धड़ा है, लेकिन बीजेपी का जो खाटी कार्यकर्ता है वो ये सवाल ज़रूर पूछ रहा है कि उसका महत्व जो है, जो देव दुर्लभ कार्यकर्ता की बात उसके लिए कही जाती है, तो क्या वो वाकई देव दुर्लभ है कि वो ये महसूस कर रहा है कि सत्ता में रहना भी ज़रूरी है, बीजेपी का ताकत का बढ़ना भी बीजेपी की बहुत ज़रूरी है, लेकिन कार्यकर्ता की ताकत पर भी क्या बीजेपी की निगाह है? ये मिलियन डॉलर क्वेश्चन है सर। और मुझे लगता है कि बीजेपी से बेहद प्यार करने वाले बीजेपी के संगठन के जो मानुष हैं और संगठन के जो पुरोधा हैं, वो जरूर इस समय सोच रहे होंगे, चिंतित भी होंगे और शायद अतीत, वर्तमान और भविष्य में झांक भी रहे होंगे, और ऐसा करना बहुत ज़रूरी भी है। नमस्कार।